Hello everyone, welcome to all of you, very good evening to all of you. और हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं एनिमल फिजियोलॉजी का जो तीसरा चैप्टर हमने शुरू किया है, respiration, breathing and exchange of gases. उसमें हम लोगों ने दो लेक्चर कवर करा था, जिसमें हम लोगों ने ढेर सारी चीज़ें देखी थी, Breathing मैकेनिज्म, लंग का जो स्ट्रक्चर है, रेस्पिरेटरी और पूरा रेस्पिरेशन का एक ओवरऑल प्रोसेस हमने देखा था। आज के लेक्चर में हम लोग respiratory volumes एंड रेस्पिरे जो लंग कैपेसिटी और Respiratory volumes को हम लोग पढ़ेंगे। तो हम लोग देखते हैं Pulmonary volumes, Pulmonary volumes और दूसरा क्या है, पल्मोनरी कैपेसिटी। इन दोनों में अंतर क्या है, तो हम जो है इसको कैसे समझेंगे हम लोग से देखते हैं, ठीक है। Pulmonary volumes और पल्मोनरी कैपेसिटी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला Pulmonary वॉल्यूम, सबसे पहला Pulmonary वॉल्यूम है टाइडल वॉल्यूम। क्या है? Tidal volume. Tidal volume हम किसे कहते हैं, ध्यान से इसको आपको समझना है। टाइडल वॉल्यूम का मतलब वो वॉल्यूम जिसे हम नॉर्मली इंस्पायर करते हैं, एयर का वो वॉल्यूम जिसे हम नॉर्मली इंस्पायर करते हैं और नॉर्मली एक्सपायर करते हैं। मतलब जिसे हम नॉर्मल सांस ले रहे हैं अंदर की तरफ तो कितना वॉल्यूम गया, या फिर हम जब नॉर्मली एक्सपायर कर रहे हैं तो कितना वॉल्यूम एयर का बाहर गया, इसको हम लोग कहते हैं टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। और ये कितना होता है, 500 ml। कितना होता है, 500 ml। Book पास में रखिएगा, मैं पेज नंबर बता दे रही हूँ, 371। Volume of air inspired or expired during a normal respiration. Volume of air inspired or expired during a normal respiration, ठीक है। कितना हो गया, 500 ml। आपको पता है हमने रेस्पिरेटरी जोन में आपको दो जोन बताया था, एक था कंडक्टिंग जोन और एक था एक्सचेंज जोन। कंडक्टिंग जोन कहाँ से कहाँ तक था, याद करिए, मैंने कहा था पूरा नॉस्ट्रिल से लेके नॉस्ट्रिल से लेके टर्मिनल ब्रोंचियोल्स तक का जो जोन था उसको हम लोगों ने कंडक्टिंग जोन कहा था। नॉस्ट्रिल से टर्मिनल ब्रोंचियोल तक के जोन को कंडक्टिंग जोन कहा था। एल्वियोलर डक्ट और एल्वियोलाई को हम लोगों ने एक्सचेंज, एक्सचेंज जोन कहा था। कंडक्टिंग जोन का काम हमने बताया था, ये एयर को प्यूरिफाई करते हैं, ह्यूमिडिफाई करते हैं, इनको बॉडी टेम्परेचर, इनको नॉर्मल टेम्परेचर तक लेके आते हैं। ये सब मैंने कंडक्टिंग जोन, और ये एयर को एल्वियोलाई तक भेजते हैं। जबकि एक्सचेंज जोन में gas exchange, actual gases exchange होता है, ये बताया था हमने।
तो देखिए जो 500 ml एयर होती है, अगर हमने नॉर्मली इंस्पायर किया तो उसमें से 350 ml ही कंडक्टिंग जोन तक, सॉरी, ये एल्वियोलाई तक पहुंच पाती है, जिसको हम एल्वियोलर वॉल्यूम कहते हैं। क्या कहते हैं? एल्वियोलर वॉल्यूम। तो एल्वियोलर वॉल्यूम में केवल 350 ml ही जा पाती है, बाकी जो 150 ml जो एयर होती है ना वो कंडक्टिंग जोन में ही रह जाती है, ठीक है। और उस डेढ़ सौ एम एल को, एम एल को हम लोग कहते हैं anatomic dead volume, anatomic dead space, anatomic dead space. बात समझ में आ रही है? तो अगर हम कहें कि each minute, each minute, each minute की अगर हम बात करें कि टोटल वॉल्यूम हम कितना इंस्पायर कर रहे हैं, हर मिनट हम कितना वॉल्यूम इंस्पायर कर रहे हैं, उसको हम लोग कहते हैं Breathing रेट, ठीक है, Breathing रेट कहेंगे, ठीक है। लेकिन या पल्मोनरी रेट, वेंटिलेशन रेट कहेंगे। ये क्या है? Ventilation rate. लेकिन एक बात बताइए, अगर आपसे कोई पूछेगा कि ईच मिनट कितना वॉल्यूम ऑफ एयर एल्वियोलाई तक पहुंचा, उसको हम कहेंगे एल्वियोलर रेट, ठीक है। क्या कहेंगे? Alveolar rate. तो बताइए ईच मिनट हमें पता है कि हमने 500 एयर लिया है, हर बार ले रहे हैं, जिसमें से 350 ही केवल पहुंच पा रहा है, लेकिन 500 ले रहे हैं ना, तो 500 इंटू कितना हो गया, 12 टू 15। Breathing रेट हमारी कितनी है, 12 से 15, तो ये कितना हो जाएगा, 6000 से लेके, अ, 7500 के आसपास एक हेल्दी पर्सन में ये एम एल, हम कह सकते हैं एयर, हम हमारा जो वेंटिलेशन, मिनट वेंटिलेशन रेट है ये इतना है। एल्वियोलर रेट लेकिन कितना होगा, जो एक्चुअली में एल्वियोलाई तक पहुंच पाता है वो होगा 350 इंटू 12 टू 15, ये होगा, है ना। तो this is about the tidal volume, getting this, ठीक है। चलिए, टाइडल वॉल्यूम कितना था, 500 था। तो नॉर्मली हम जो एयर लेते हैं नॉर्मल रेस्पिरेशन के दौरान और जो एयर एक्सहेल करते हैं उसको हम टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। दूसरा वॉल्यूम है inspiratory reserve volume, inspiratory reserve volume. Inspiratory reserve volume का मतलब ये है, मेरी बात ध्यान से समझना, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम का मतलब ये है कि जो हम एक बार में जितना फोर्सफुली इनहेल कर सकते हैं एयर को, after tidal volume, after tidal volume कहने का मतलब एक मिनट में हम जितनी एयर को इंस्पायर कर सकते हैं फोर्सफुली, उसको हम कहते हैं इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। मतलब एक मिनट में जितनी फोर्सफुली एयर को हम लोग इनहेल कर सकते हैं उसको हम इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहते हैं। और ये 2500 एम एल से लेके थ-, ती-, 3000 एम एल होती है।
पच्चीस सौ से लेके तीन हज़ार। तो बताइए हमारी इंस्पिरेटरी रिजर्व कैपेसिटी कितनी होगी? हमारी इंस्पिरेटरी रिजर्व कैपेसिटी का मतलब हम इनहेल कितना एयर एक मिनट, एक बार में कर सकते हैं, आप बताइए मुझे, फोर्सफुल्ली, उसी को हम इंस्पिरेटरी रिजर्व कैपेसिटी कहेंगे। एक तो हम नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम ले रहे हैं, उसके ऊपर हम जितना इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम ले रहे हैं वही हमारी कैपेसिटी हो जाएगी। तो हम inspiratory reserve volume I R V है और यहीं से हम I R C निकाल लेते हैं। I R C का मतलब नॉर्मल इनहेलेशन के बाद जो एक्स्ट्रा इनहेल हम एक, एक बार में कर सकते हैं वही हमारी कैपेसिटी है। तो बताइए हमारा कितना हो जाएगा, tidal volume plus I R V, यही है ना, ये हो जाएगा tidal volume plus I R V. तो इसको आप पाँच सौ यहाँ पे जोड़ देंगे। चलिए दूसरी है, तीसरा है एक्सपायरेटरी, इसको हम सप्लीमेंट्री एयर भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? सप्लीमेंट्री, एडिशनल, ठीक है। Expiratory reserve volume, expiratory reserve volume E R V, E R V का मतलब हम एक बार में जितना फोर्सफुल्ली एयर एक्सहेल कर सकते हैं, फोर्सफुल्ली जितना एयर हम एक्सहेल कर सकते हैं उसको हम कहते हैं एक्सपायर। मतलब जितना फोर्सफुली आप, जैसे अनुलोम विलोम किया आपने, अनुलोम में आप क्या करते हो, फोर्सफुली इनहेल करते हो, विलोम में आपने क्या किया, फोर्सफुली एक्सहेल करते हो, ठीक है। तो वही expiratory reserve volume is the vilom and inspiratory reserve volume is the anulom, ठीक है। तो एक बार में हम लोग जितना फोर्सफुली एयर एक्सहेल कर सकते हैं उसी को हमने एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहा, और ये अप्रॉक्सीमेटली वन थाउजेंड वन हंड्रेड के आसपास होता है एम एल, ओके। तो बताइए हमारी एक्सपायरेटरी रिजर्व कैपेसिटी कितनी है? कैपेसिटी को जोड़ने के लिए हम जो नॉर्मल एक्सहेल के दौरान जितना वॉल्यूम निकालते हैं एयर का और जो हम फोर्सफुल एक्सहेलेशन के दौरान निकालते हैं वो हमारी एक्सपायरेटरी रिजर्व कैपेसिटी हो गई, यही ना। तो हमारी एक्सपायरेटरी रिजर्व कैपेसिटी क्या होगी कि volume of air forcefully exhaled after normal exhalation, after normal exhalation. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, tidal volume plus E R V, tidal volume plus E R V, ये हो गया ना हमारा ये, ठीक है। चलिए तीसरा ये है, चौथा ये है रेजिडुअल वॉल्यूम, रेजिडुअल वॉल्यूम। देखिए रेजिडुअल वॉल्यूम का मतलब है फोर्सफुल्ली एक्सहेल करने के बाद, फोर्सफुल्ली एक्सहेल करने के बाद भी जो वॉल्यूम एयर का हमारे लंग्स में हमेशा बचा रहता है, जिसे हम चाहे जितना फोर्सफुली एक्सहेल कर लें उसे हम नहीं निकाल सकते, उसको हम कहते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम। मतलब the volume of air which is always present in lung, which is always remains in lung and that can not be removed even after a forceful exhalation. जितना भी आप फोर्सफुल एक्सहेलेशन कर लीजिए उसको रिमूव नहीं किया जा सकता, उसको हम रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। तो ये हो गया बारह सौ एम एल, कितना बारह।
यहाँ से हम अपना रेजिडुअल कैपेसिटी निकाल सकते हैं। रेजिडुअल कैपेसिटी जिसको हम कहते हैं functional residual capacity, functional residual capacity, functional residual capacity, functional residual cap. देखिए expiratory reserve capacity, I inspiratory reserve capacity, capacities को हम डिफरेंट डिफरेंट वॉल्यूम को ऐड करके कैपेसिटी निकालते हैं। कैपेसिटी ये क्या है, एफ आर सी। देखिए डिफिनीशन जानना आपको इसलिए ज़रूरी है, डिफिनीशन जानना आपको इसलिए ज़रूरी है, एग्जामिनेशन, एग्जाम, एग्जामिनर आपको एग्जामिनेशन में डिफिनीशन देके पूछ लेगा कि बताओ ये क्या है, ठीक है। Volume of air which can't be removed out from the lungs even after a forceful exhalation, बताओ ये क्या है, ये रेजिडुअल वॉल्यूम है, ठीक है ना। तो आपको डेफिनेशन जानना बहुत, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी का मतलब जिस, मेरी बात ध्यान सुनना, जो हमारी रिजर्व, जो हमारी रिजर्व, अ, कैपेसिटी हमारे लंग की, तो रिजर्व मतलब एक नॉर्मल एक्सहेलेशन के बाद, नॉर्मल एक्सहेलेशन के बाद जो भी वॉल्यूम आपके, जो एयर का वॉल्यूम आपके लंग्स में है, वही तो हमारी फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी है। फंक्शनल रेजिडुअल का मतलब हमने ना तो ज़बरदस्ती एयर नहीं निकाला, हमने ज़बरदस्ती एयर नहीं निकाला, हमने ज़बरदस्ती एयर नहीं निकाला तो कौन कौन सा एयर बचा है, एक तो E R V, E R V बचा होगा, एक्स, एक्स, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को तो हमने ज़बरदस्ती निकाला था ना, ई आर वी बचा है और रेजिडुअल वॉल्यूम बचा है। जिस, जिस वॉल्यूम को हमने ज़बरदस्ती नहीं निकाला वही हमारा फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी है। तो जो ये किसको हमने ज़बरदस्ती नहीं निकाला, ई आर वी को ज़बरदस्ती निकाल रहे थे, ठीक है, इसको हमने नहीं निकाला और रेजिडुअल वॉल्यूम भी बचा ही रहेगा, तो यही हमारा फंक्शनल, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी हो गया। Got the points. Capacity देखिए हम वॉल्यूम को ही ऐड करके निकाल रहे हैं। Got the point, clear. चलिए अब हम लोग ये देखते हैं कि हमारा यहाँ तक तो ये हो गया। अब हम ये समझते हैं एक टर्म है vital capacity, next term is the vital capacity. तो फिफ्थ है वाइटल कैपेसिटी। वाइटल कैपेसिटी कैसे निकालते हैं? Volume of air, volume of air which can be inhaled, which can be inhaled after a forceful exhalation. मेरी बात ध्यान सुनना, एक बार आप खूब तेजी से एक्सहेल कर दीजिए, ठीक है, उसके बाद जो वॉल्यूम आपके अंदर, एयर का वॉल्यूम जो आपके अंदर जाने जा, जा रहा है, उसी को हम वाइटल कैपेसिटी कहेंगे। मतलब हमारी जो वाइटल कैपेसिटी का मतलब ये है, आप खूब तेज़ी से एक्सहेल करिए एक बार, और उसके बाद जो एयर, अब बताइए आप, आपने जो तेज़ी से एक्सहेल किया, आपने जो तेज़ी से एक्सहेल किया तो उस पहले तो देखिए आपका टाइडल वॉल्यूम भी निकला, टाइडल वॉल्यूम निकला, तेजी से एक्सहेल किया तो ईआरवी भी निकल गया, ठीक है। अब ये कहने का मतलब ये है कि आ, एक, मेरी बात फिर से ध्यान सुनना है, एक बार आपने फोर्सफुल एक्सहेलेशन के बाद जो एयर अंदर लिया वो वाइटल कैपेसिटी है। तो फोर्स, अब जो एयर आप अंदर लेने जा रहे हैं वो कौन सा होगा, टाइडल वॉल्यूम भी होगा। फोर्सफुल इनहेल कर रहे हैं मतलब इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी होगा, और आपने फोर्सफुल एक्सहेल किया है तो वो भी तो अंदर जाएगा, क्योंकि सबसे पहले देखिए हमने अगर फोर्सफुल एक्सहेल किया, फोर्सफुली एक्सहेल किया तो सबसे पहले तो हमारे अंदर वो ईआरवी ही जाने वाला है, उसी को, उसी को भरना है ना, ईआरवी का जो स्पेस खाली हुआ उसको भरना है। तो इसमें क्या आ जाएगा, पहले क्या होगा, ईआरवी होगा, और उसके बाद हमने फोर्सफुल इनहेल कर रहे हैं तो टाइडल वॉल्यूम तो होगा ही, और इसके अलावा आईआरवी होगा। तो वाइटल कैपेसिटी में हमने क्या किया, ध्यान से सुनिए, वाइटल कैपेसिटी क्या होता है, volume of air which can be forcefully inhaled after forceful exhalation. After forceful exhalation मतलब हमने फोर्सफुल एक्सहेल किया, उसके बाद जो एयर हम लोग लेंगे, फोर्सफुल इनहेल करेंगे, उसी को वाइटल कहते हैं। तो फोर्सफुल एक्सहेल किया तो वो एयर भी आएगी पहले, फिर टाइडल वॉल्यूम आएगा, फिर आईआरवी आएगा, ये वाइटल कैपेसिटी है। तो वाइटल कैपेसिटी आप कैसे निकाल लोगे, ईआरवी आपका 1100 के आसपास है, टाइडल वॉल्यूम आपका 500 के आसपास है, आईआरवी आपका एक, मतलब ऐसे आप निकाल लोगे चार हज़ार आठ सौ के आसपास आएगा। अब हम लोग एक टर्म देखते हैं, total lung capacity, TLC, total lung capacity. Total lung capacity का मतलब आपकी टोटल लंग की कैपेसिटी क्या है, वाइटल कैपेसिटी प्लस कुछ पहले से भी तो एयर प्रेजेंट है आपके लंग में, वो पहले से एयर कौन है, रेजिडुअल वॉल्यूम। तो vital capacity plus residual volume, ये लगभग आपका 6000 से 7000 एम एल के आसपास आ जाता है टोटल। टोटल लंग कैपेसिटी वही है जो मिनट वेंटिलेशन रेट है, मिनट वेंटिलेशन रेट है, minute ventilation tidal volume into breathing rate, tidal volume into breathing rate के बराबर होगा। तो this is all about the we can say, जो भी है ये आपका कैपेसिटी और वॉल्यूम है। अच्छा देखिए, इसकी जो लंग्स की जो कैपेसिटी है, वी कैन से जो वॉल्यूम है, उसको हम लोग, अ, स्पायरोमीटर से मेज़र करते हैं। किससे मीटर करते हैं? स्पायरोमीटर। तो इसका लंग्स की वॉल्यूम और कैपेसिटी को मेज़र करने का जो इंस्ट्रूमेंट है उसको हम लोग कहते हैं स्पायरोमीटर, ठीक है। और इसका जो स्पायरो, इस, इस प्रोसेस को हम कहते हैं Spirometry. और जो ग्राफ हमें बनता है, बनता है, जैसे ईसीजी बताया था हमने, ग्राफ को हम लोग ग्राम कहते हैं, इंस्ट्रूमेंट को ग्राफ कहते हैं। ग्राफ जो बनता है उसको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कहते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसको हम ग्राफ कहते हैं। सेम इसी तरीके से यहाँ पे जो इसको मेज़र करने का इंस्ट्रूमेंट है स्पायरोमीटर होता है। इस प्रोसेस को, ये इंस्ट्रूमेंट है, स्पायरोमीटर क्या है, इंस्ट्रूमेंट है।
इस प्रोसेस को हम Spirometry कहते हैं, Spirometry और Spirometry, ठीक है। इसके अलावा आ, ये जो हम कह सकते हैं कि ये जो ग्राफ हमें मिलता है उसको हम Spirogram कहते हैं। क्या कहते हैं? Spirogram, Spirogram कहते हैं। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब आगे आइए, जो हम बताने जा रहे हैं उसको आपको बहुत ध्यान से <coughs> समझना है। तो आप NCERT अपनी ओपन कर लीजिए, NCERT ज़रूर ओपन करेंगे आप। अब देखिए, अब हम एक आपको यहाँ पे एक ग्राफ बनाने जा रहे हैं, उसको आप ध्यान से देखेंगे। जैसे मान लीजिए ये है Spirogram, Spirogram का मतलब जो ग्राफ, जैसे ये है, एक है ये आपका टाइड, ये एक दो तीन, ठीक है। ये देखिए ग्राफ कुछ ऐसे बनता है। ये हमारा है टाइडल वॉल्यूम, ठीक है, this is the tidal volume, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ। और ये ग्राफ आपका कुछ ऐसे बनता है टाइडल वॉल्यूम, और ये जो वाला, ये वाला जो ग्राफ है, ये वाला जो ग्राफ है, ये है आपका इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। और फिर आपका ये ग्राफ आ गया, sorry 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 let me check once. तो ये आपका जो ग्राफ है, हाँ श्योर, रेजिडुअल वॉल्यूम, हाँ श्योर, ऐसे बनेगा। तो ये जो आपका ग्राफ है ये इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है। तो यहाँ से यहाँ तक टोटल अगर आप जोड़ देंगे तो ये क्या हो जाएगा, इंस्पायरेटरी रिजर्व कैपेसिटी। और आप देखिए ये है आपका एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है, कितना होगा ये हमें पता है। तो यहाँ से यहाँ टाइडल वॉल्यूम भी आप उसमें जोड़ देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक्सपायरेटरी रिजर्व कैपेसिटी, ठीक है। और ये क्या है आपका, एक मिनट लेट मी ड्रॉ, ये लाइक दिस, ये आई ई आर वी है ना, और ये है आपका, ये है रेजिडुअल वॉल्यूम, ठीक है। तो रेजिडुअल वॉल्यूम और आई ई आर वी दोनों को जोड़ने पे क्या आता है आपका, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। पता है सब कुछ एकदम ध्यान से। तो ये एक Spirogram है, सॉरी स्पाई, हाँ स्पाइरो, Spirogram, Spirogram का मतलब जो ग्राफ बनता है इसको हम Spirogram कहते हैं। अब देखिए ये क्या है, tidal volume, E R V, रेजी, ये इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, यहाँ तक यहाँ तक ये वाइटल कैपेसिटी है, और ये टोटल, ये टोटल लंग कैपेसिटी है। एक बार ध्यान से देखिए इसमें क्या ऐसा है जो नहीं समझ में आ रहा है।
ये आपका टाइडल वॉल्यूम है, ये इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है, दोनों को मिला दिया तो इंस्पिरेटरी रिजर्व कैपेसिटी, ये ई आर वी है, नीचे है ना ई आर वी जो एक्सहेलेशन वाला जो पोर्शन है, अब इन दोनों को मिला दिया तो ये हमारा क्या हो गया ई आर सी, और ये रिजर्व वॉल्यूम है, ई आर वी और रिजर्व वॉल्यूम को मिला दिया तो फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। अब आप देखिए टाइडल वॉल्यूम I R V और ई आर वी को मिलाया तो वाइटल कैपेसिटी हो गया, और इन सबको मिला दिया तो ये क्या हो गया टोटल लंग कैपेसिटी। इनमें इन अगर इन ग्राफ में कोई चेंजेस आ रहा है तो जो आपके जो फिजिशियन होते हैं वो यहाँ से इसको चेक कर सकते हैं कि लंग कैपेसिटी या लंग वॉल्यूम में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो इस Spirogram को देख के चेक किया जा सकता है। ठीक है, तो जैसे ईसीजी होता है ना वैसे यहाँ भी Spirogram होता है। तो जो ग्राफ बनता है इसको हम क्या कहते हैं Spirogram, और स्पायरोमीटर इंस्ट्रूमेंट होता है और इस प्रोसेस को हम Spirometry कहते हैं। गॉट द पॉइंट? तो this is all about the lung volume and lungs capacity, pulmonary volume and pulmonary capacity. Definition जरूर याद रखना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है डेफिनेशन। अगला जो टॉपिक है उसमें हम लोग देखते हैं Exchange of Gases. अगले टॉपिक में हम लोग पढ़ते हैं Exchange of Gases. Gases exchange कहाँ कहाँ होता है, Exchange of Gases. देखिए आपको पता है कि Exchange of Gases क्यों हो पाता है। हम लोगों ने शुरू में पढ़ा था कि रेस्पिरेशन में दो जगह Exchange of Gases होने जा रहा है। पहला एल्वियोलाई, ठीक है, और दूसरा कहाँ पे, टिश्यू रीजन पे। पहला एल्वियोलाई रीजन पे और दूसरा कहाँ पे, टिश्यू साइट पे, दो जगह। एल्वियोलाई में हमने देखा था कि पल्मोनरी कैपिलरीज, ठीक है, वो ऑक्सीजन गेन करती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड लूज करती हैं, जबकि टिश्यू साइट पे systemic capillaries carbon dioxide gain करती हैं और ऑक्सीजन लूज करती हैं। तो Exchange of Gases दो जगह होने जा रहा है, एक the at the site of lungs, ठीक है, और at the site of tissue. Lungs के साइड पे ऑक्सीजन जो है वो हीमोग्लोबिन से बाइंड करेगा, टिश्यू साइड पे ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन से डिसोसिएट होगा, है ना। क्योंकि अब हम लोग इसको देखेंगे, समझेंगे, अभी एकदम अच्छे से इस चीज़ को समझना है। तो देखिए Exchange of Gases दो जगह हुआ, किससे होता है, सिंपल डिफ्यूजन से। किससे होता है, सिंपल डिफ्यूजन से। सिंपल डिफ्यूजन से एक जगह कहाँ होता है, at alveolar site, at alveolar site, और दूसरी जगह होता है at tissue site, at tissue site. ठीक है, इसको हम डायग्रामेटिकली देखते हैं। देखिए आपके बुक में पेज नंबर 273 पे, 273 पे एक डायग्राम बनाया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। वो इस पर हमने इस डायग्राम को तो हमने पहले ही, पहले ही लेक्चर में हमने आपको बताया था पूरा रेस्पिरेशन की पूरी समरी। जैसे आप यहाँ समझिए, आप समझिए कि ये है एल्वियोलाई, एकदम अच्छे से अटेंटिव होके देखना है इस चीज़ को।
ये है एल्वियोलाई और ये है टिश्यू, ठीक है। दो जगह गैसेस एक्सचेंज होने जा रहा है। एल्वियोलाई की जगह जो गैसेस एक्सचेंज होगा वो किससे होगा? ये पल्मोनरी कैपिलरी है और यहाँ पे ये कौन सी कैपिलरी है? सिस्टमिक कैपिलरी है। ये पल्मोनरी कैपिलरी है और ये सिस्टमिक कैपिलरी है। चलिए पल्मोनरी कैपिलरी रिज्वाइन होके क्या बनाती है? पल्मोनरी वेन। क्या बनाई ये? पल्मोनरी वेन बनाई। पल्मोनरी वेन मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, this is the pulmonary capillary. बहुत ध्यान से इसको समझना है। एल्वियोलर कैपिलरी भी कह सकते हैं। रिज्वाइन करके क्या बनाएगी? This is the pulmonary vein. Pulmonary vein, pulmonary vein कहाँ खुलती है बच्चों, जल्दी से बताओ। पल्मोनरी वेन खुलती है लेफ्ट आरिकल में और फिर लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट आरिकल के बाद लेफ्ट वेंट्रिकल से कौन जाती है? Systemic artery. ये क्या है बताइए? सिस्टमिक ओर्टा या आर्टरी है ना। ये है टिश्यू, ये क्या है? टिश्यू। ये है एल्वियोलाई, ये क्या है? एल्वियोलाई। ये कौन सी कैपिलरी है? ये है सिस्टमिक कैपिलरी। मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, ये है सिस्टमिक कैपिलरी, ठीक है। सिस्टमिक कैपिलरी ने रिज्वाइन करके क्या बनाया है, जल्दी से बताओ मुझे। Systemic vein like inferior vena cava and superior vena cava. Systemic vein कहाँ खुलती हैं बच्चों, जल्दी से बताओ। राइट आरिकल और फिर राइट वेंट्रिकल से क्या खुलता है? पल्मोनरी आर्टरी। क्या खुलता है? Pulmonary artery. तो पल्मोनरी आर्टरी किस में जाती है? हमने हार्ट पढ़ा दिया भाई, देखिए इसीलिए मैंने सर्कुलेशन पहले पढ़ाया, ये पूरा मैंने लिख दिया। ये सिस्टमिक वेन है, ये क्या है? Systemic vein. These are the systemic vein. अब आप ध्यान देना, अब आप ध्यान देना कि ये एल्वियोलाई में एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर में मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का, एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर, पार्शियल प्रेशर का मतलब ये होता है कि, अ, pressure, uh, contributed by individual gas in a mixture of gases, ठीक है। एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर होता है 159 एम एम एच जी, ठीक है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड का होता है 0.3 ज़ीरो थ्री शायद, zero point zero three, zero point three, zero point three, sorry zero point three M M H G, क्योंकि आप सात सौ साठ एम एम एच जी होता है ना टोटल, तो उसमें से एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कितना होता है, ये एटमॉस्फेरिक एयर में। लेकिन जो एल्वियोलाई की एयर हैं इसमें ऑक्सीजन, ऑक्सीजन होता है one nought four M M H G और कार्बन डाइऑक्साइड होता है forty M M H G. Carbon dioxide कितना होता है, forty M M H G. अब मुझे बताइए पल्मोनरी आर्टरी, जो पल्मोनरी कैपिलरी को किसने बनाया, पल्मोनरी आर्टरी ने। पल्मोनरी आर्टरी में कैसा ब्लड है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो यहाँ पे, यहाँ पे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब ऑक्सीजन यहाँ पे 40 होता है, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे 46 होता है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा ना, तो पल्मोनरी आर्टरी पल्मोनरी कैपिलरी बनाया तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है का पार्शियल प्रेशर और यहाँ पे ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है। तो बताइए पल्मोनरी आर्टरी क्या करेगी, पल्मोनरी आर्टरी कार्बन डाइऑक्साइड को लूज कर देगी एल्वियोलाई में, जो कि लंग से बाहर चला जाएगा, और ऑक्सीजन को गेन करेगी ना। तो pulmonary artery will gain oxygen and lose carbon dioxide. तो पहला डिफ्यूजन तो यही हुआ, पहला Exchange of Gases कहाँ हुआ, पल्मोनरी साइड पे हुआ, है ना। तो पल्मोनरी कैपिलरी क्या करेगी, वो कार्बन ऑक्सीजन को गेन करेगी और कार्बन डाइऑक्साइड को लूज कर देगी। इसी को हम लोग कहते हैं एक्सटर्नल रेस्पिरेशन या पल्मोनरी रेस्पिरेशन। बात समझ में आ रही है? तो बताइए मुझे, लंग्स में, लंग्स में ऑक्सीजन का डिसोसिएशन होगा कि एसोसिएशन? एसोसिएशन होने जा रहा है। ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन से जो भी ब्लड होगा वहाँ पे ऑक्सीजन, जो, जो ऑक्सीजन किस, क्योंकि उसने गेन किया है ना, ऑक्सीजन गेन किया है, तो पल्मोनरी कैपिलरी के पास जो भी ब्लड होगा वहाँ पे ऑक्सीजन अब जाके हीमोग्लोबिन से बाइंड करेगा, तो लंग्स में ऑक्सीजन एसोसिए-, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन एसोसिएशन होने जा रहा है। ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन एसोसिएशन होगा तो कर्व लेफ्ट शिफ्ट होगा। कर्व किधर शिफ्ट होगा, ऑक्सीजन की हीमोग्लोबिन से एफिनिटी बढ़ रही है, ऑक्सीजन की हीमोग्लोबिन से एफिनिटी ज़्यादा है, या भी कैन से हीमोग्लोबिन के ऑक्सीजन से एफिनिटी ज़्यादा है, तो कर्व किधर शिफ्ट होगा, लेफ्ट। हम लोग इस कर्व को आगे देखेंगे, ठीक है। कर्व किधर शिफ्ट होगा, लेफ्ट, मतलब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन एसोसिएशन में कर्व लेफ्ट शिफ्ट होगा। Are you getting this? और ये कहाँ हो रहा है, at the site of alveoli. अब बताइए ये ब्लड, ये ब्लड अब तो ऑक्सीजनेटेड होने जा रहा है। पल्मोनरी वेन में कैसा ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ऑक्सीजनेटेड ब्लड में, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन यहाँ पल्मोनरी ऑक्सीजन एक सौ, वी कैन से 95 है, इसका पार्शियल प्रेशर 95 है और कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, 40 है।
सॉरी हाँ कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, 40 है। बात को एकदम अच्छे से समझना। तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वहाँ पे वो 95 है और कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, 40 है। अब ये लेफ्ट आरिकल लेफ्ट वेंट्रिकल, यहाँ तो कोई चेंज नहीं होगा, सिस्टमिक ओर्टा में भी यही रहेगा क्योंकि ब्लड वहाँ से आ रहा है। टिश्यू में, टिश्यू में क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, टिश्यू कार्बन, टिश्यू ऑक्सीजन को यूटिलाइज करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं due to the cellular respiration, glycolysis, Krebs cycle. तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड 46 है, ऑक्सीजन 40 है। लेकिन ये जो सिस्टमिक ओर्टा है, सिस्टमिक कैपिलरी में, सिस्टमिक कैपिलरी में तो यही है ना, यहाँ पे क्या है कार्बन ऑक्सीजन, आप ध्यान, ध्यान दीजिए, oxygen we can say one minute, hmm, systemic aorta 95, good, एक मिनट, हाँ 95 है और वी कैन, हाँ सही, सही तो है, क्या दिक्कत है, हम्म, कार्बन डाइऑक्साइड 46 है, ऑक्सीजन 40 है और यहाँ पे सिस्टमिक कैपिलरी में ऑक्सीजन 95 है और कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, 40 है। तो अब बताइए सिस्टमिक कैपिलरी, दूसरा डिफ्यूज़न यहाँ होने जा रहा है टिश्यू और ब्लड के बीच में, टिश्यू और ब्लड के बीच में सिस्टमिक कैपिलरी क्या करेगी, systemic capillary will lose oxygen and gain carbon dioxide. Systemic capillary क्या करेगी, ऑक्सीजन लूज कर देगी और कार्बन डाइऑक्साइड गेन कर लेगी, क्योंकि सिंपल डिफ्यूजन होगा, गैसेस डिफ्यूजन का मतलब ए, उनके हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाएगा, तो ऑक्सीजन इधर आएगा, कार्बन डाइऑक्साइड ऊपर आएगा। बताइए टिश्यू साइट में ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन हुआ ना, टिश्यू साइट पे ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन हुआ, ठीक है। तो ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन, इसी को हम बोहर्स इफेक्ट कहते हैं, हम आगे देखेंगे। ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन हुआ मतलब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन से एफिनिटी घट रही है, हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन से एफिनिटी घट रही है at the site of tissue, तो कर्व राइट शिफ्ट हो जाएगा। कर्व राइट शिफ्ट का मतलब ऑक्सीजन निकाल रहा है वो, राइट शिफ्ट का मतलब ऑक्सीजन को वो निकाल रहा है। बात समझ में आ रही है? तो हीमोग्लो-, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन एसोसिएशन कहाँ हुआ, एल्वियोलाई, और डिसोसिएशन कहाँ हुआ, टिश्यू साइड पे। फिर उसके बाद ये जाएगा, अब ये ब्लड के सिस्टमिक वेन में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, सेम ब्लड ये जाएगा राइट आरिकल से राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी ओर्टा में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा सिस्टम आपको समझ में आना चाहिए। हालांकि मैंने पहले लेक्चर में भी आपको बहुत ध्यान से लेक्चर देखिए, देखिए रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपने आप को संकुचित मत करिए कि मतलब बस चीज़ों को रट ले जाएं, मैं नंबर कैसे भी पा जाएं, क्योंकि मैं बार-बार कह रही हूँ when you will go in medical college तो वहाँ पे आप डिप्रेस हो जाओगे अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो अचानक से आपको बर्डन महसूस होने लग जाएगा। इसलिए जो चीज़ें हैं ना, बस ऐसा नहीं कि भाई कैसे भी पढ़ के पास हो जाओ, ठीक है, अगर आपके पास प्रॉपर टाइम है तो आप इसको पढ़ सकते हो, थोड़ा सा समझ सकते हो, जो कभी नहीं भूलेगा। Are you getting all this points? ठीक है, इसको आप एकदम ध्यान से समझ लेना। ये टिश्यू है, क्या क्या है, ये चीज़ आपको समझना है।
ठीक है। हाँ, एक और चीज़ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, एल्वियोलर मेम्ब्रेन या Respiratory membrane किसे कहते हैं। बस कुछ नहीं, Respiratory membrane यही तो है। देखिए Respiratory membrane यही है, इन तीनों को हम कहते हैं, इनको मिला के हम कहते हैं Respiratory membrane. तो देखिए Respiratory membrane क्या है, या एल्वियोलर मेम्ब्रेन, या इसी को diffusion membrane कहते हैं। क्या कहते हैं? Diffusion membrane. इसमें क्या है, देखिए एल्वियोलाई थिन स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी होती है, सिंगल लेयर होती है। एल्वियोलाई किसकी बनी होती है? स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी होती हैं, सिंगल लेयर की। और आपको पता है कैपिलरीज की एंडो, कैपिलरीज एंडोथेलियम भी तो स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी होती हैं दोनों, क्योंकि capillaries are made up of only tunica interna. Capillaries किसकी बनी होती है? क्योंकि देखिए ओर्टा और we can say artery, veins और कैपिलरी में सबसे ज़्यादा हम कह सकते हैं पतली तो कैपिलरी है, क्योंकि केवल ट्यूनिका इंटरना का बनी है, उसी को हम एंडोथेलियम कहते हैं। तो इसकी एंडोथेलियम की वॉल किसकी बनी है? Squamous epithelium. देखिए जहाँ भी फिल्ट्रेशन वगैरह का काम होता है वहाँ पे सेल्स स्क्वैमस होती हैं, फ्लैट होती हैं, ठीक है ना। तो जहाँ भी डिफ्यूज़न होना है और फिल्टर का काम होना है वहाँ पे स्क्वैमस एपिथेलियम पाया जाता है। तो देखिए कैपिलरी की स्क्वैमस एपिथेलियम, मेरी बात ध्यान सुनना है, कैपिलरी की squamous epithelium, endothelium, pulmonary and sorry alveoli की स्क्वैमस एपिथेलियम, नोट करना है, squamous epithelium of alveoli, squamous epithelium है, एंडोथेलियम भी कह सकते हैं आप, क्या कह सकते हैं इसको? एंडोथेलियम ऑफ एल्वियोलाई, ठीक है। दूसरा एंडोथेलियम ऑफ एल्वियोलर कैपिलरी या पल्मोनरी कैपिलरी, एल्वियोलर कैपिलरी या पल्मोनरी कैपिलरी। तो हमने क्या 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 कहा? एंडोथेलियम ऑफ एंडोथेलियम, या इसको स्क्वैमस एपिथेलियम भी कह सकते हैं, एंडोथेलियम ऑफ एल्वियोलर कैपिलरी और pulmonary capillary, alveolar capillary and basement substances between these two. तो third is the basement membrane, basement substances between these two, basement substances between these two, यही क्या है? Diffusion membrane है। और ये इतनी, फिर भी ये इतनी पतली होती है, less than a millimetre, less than a millimetre, याद रखना इस पॉइंट को। ये क्या होता है? मेजर लेयर्स में देखिए diffusion membrane, thin squamous epithelium of alveoli, endothelium of capillary and basement membrane. It total thickness is much less than a millimetre. Okay, और यहाँ पे क्या होता है आपको पता है कि <clears throat> यहाँ पे डिफ्यूज़न होगा जिसको हम कहेंगे। अब देखिए आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगला एक छोटा सा लेक्चर होगा जहाँ पे हम आपको बताएंगे कि ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस कहाँ कहाँ होता है और रेगुलेशन और डिसऑर्डर्स भी देखेंगे, ठीक है। ओके।